हे फ्रेंड्स, देखिए आज जिस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका अगर मार्केट कैप देखें तो सैंतीस हज़ार नौ सौ करोड़ का मार्केट कैप है। छोटी सी कंपनी, 144 का इसका करंट प्राइस है और हाईएस्ट जो इसका गया है वो था इसका एक सौ बासठ और लो था सत्तानवे रुपये। डिविडेंड यील्ड देखिए कितना बढ़िया है, लगभग साढ़े आठ परसेंट का, तो बहुत शानदार डिविडेंड यील्ड कंपनी ने बनाया हुआ है। दस की फेस वैल्यू है और देखिए बुक वैल्यू दो सौ नब्बे की है, तो अपनी फेस वैल्यू से लगभग लगभग आधे पर मिल रहा है, बहुत सस्ते पर अभी है, आधे से भी बल्कि और नीचे ही है। और देखिए आर ओ ई इक्कीस दशमलव दो का, आर ओ सी है नौ दशमलव तीन आठ परसेंट का और पी भी बहुत सस्ता है दो दशमलव चौंसठ का, तो बहुत शानदार अभी वैल्यूएशन पर ये कंपनी हमें मिल रही है। देखिए अगर कॉन्ज और प्रोज की इसकी बात करें हम तो कौन देखेंगे तो कंपनी है लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, साथ ही साथ ये जो लाइबिलिटीज हैं इसमें ग्यारह हज़ार पाँच सौ बत्तीस करोड़ की, और जो अगर इसके प्रोज हम देखें, देखिए बुक वैल्यू से zero point four nine percent पर ये अपने ट्रेड कर रहा है। अच्छा डिविडेंड कंपनी देती है, साथ ही साथ डिविडेंड पे आउट है इसका सत्ताईस परसेंट के लगभग। लेकिन देखिए ये जो ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ है इसमें डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि ये एक पी एस यू है और अपने सेक्टर में इकलौती कंपनी है, हंड्रेड परसेंट मोनोपोली रखती है ये कंपनी। देखिए कंपनी जो है सैंतीस हज़ार करोड़ की है, लेकिन अगर इसके देखिए हम रेवेन्यू देखें तो पचहत्तर हज़ार आठ सौ सत्तानवे करोड़ के तो रेवेन्यू हैं। साथ ही साथ अगर प्रॉफिट देखें तो देखिए देखिए सैंतीस हज़ार करोड़ की कंपनी में अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे मतलब लगभग उन्नीस हज़ार करोड़ के प्रॉफिट हैं, तो बहुत शानदार प्रॉफिट हैं। और साथ ही साथ ई पी एस देखिए तिरपन रुपये का तो ई पी एस है, बहुत बढ़िया ई पी एस भी हमें देखने को मिलता है। और साथ ही साथ अगर हम देखें इस तिरपन रुपये में तिरपन ई पी एस है और करंट प्राइस कितना है एक सौ चौवालीस रुपये, तो बहुत सस्ता इस समय हमें ये मिल रहा है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी कीजिएगा। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको Share market की हर अपडेट मिलती रहती है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फिर से वीडियो अपनी। और देखिए अगर इसकी हम कंपाउंड सेल्स ग्रोथ देखें तो दस साल से उन्नीस परसेंट है, पाँच साल से तेईस परसेंट है और देखिए प्रॉफिट ग्रोथ देखिए चवालीस परसेंट से और सी जी आर अट्ठारह परसेंट से बढ़ रहा है। देखिए इक्विटी पे रिटर्न जो है हमें हमेशा ही बीस परसेंट के आसपास मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छा है, सारी चीज़ें अच्छी दिखती हैं कंपनी में। तिहत्तर हज़ार आठ सौ छियासठ करोड़ के रिजर्व हैं। साथ ही साथ देखें तो कर्जा बहुत तकड़ा है, छः लाख अठहत्तर सॉरी छः लाख चौहत्तर हज़ार करोड़ का। लेकिन डरने वाली बात नहीं है क्योंकि ये जो है ये एक फाइनेंस कंपनी है और फाइनेंस कंपनी में ऐसे कर्जे होते रहते हैं, इनका बस एन पी ए नहीं बढ़ना चाहिए। लास्ट में अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो छप्पन परसेंट प्रमोटर्स, सत्रह परसेंट लगभग एफ I I, अट्ठारह परसेंट डी I I और पब्लिक के पास कुछ भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ नौ परसेंट। तो बहुत शानदार हमें इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखने को मिलता है। कंपनी का नाम देख सकते हैं power finance corporation limited और ये एक एन बी एफ सी है, मतलब नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। तो ये जो है पावर सेक्टर को अपना फाइनेंस प्रोवाइड कराती है। साथ ही साथ इस कंपनी को जो है महारत्न का भी स्टेटस मिला हुआ है, तो बहुत बढ़िया कंपनी होने वाली है। देखिए फ्यूचर में जो है बहुत अच्छे हमें ये रिटर्न देते हुए दिखेगी। और देखिए हमारे देश में अभी एनर्जी की बहुत डिमांड है, साथ ही साथ अब जो है रिन्यूअल एनर्जी पर काम हो रहा है, तो इसका जो है दस परसेंट जो लोन एसेट्स हैं इसके वो रिन्यूअल एनर्जी के लिए है, ट्रांसमिशन वगैरह के लिए चालीस परसेंट, और साथ ही साथ ये जो है इसका जो लोन है उनचास परसेंट का लोन जनरेटर्स के लिए जाता है। बात करें देखिए इसके लोन की, तो इसके पास जो है तीन लाख बीस हज़ार चौरानवे करोड़ का लोन है, जिसमें देखिए साठ परसेंट जो है बॉन्ड से आता है, जो डोमेस्टिक बॉन्ड्स हैं वहाँ पर बीस परसेंट इसका बैंकिंग से लिया हुआ है, और इसने कुछ करेंसी फॉरेन करेंसी है उसको गिरवी रखा हुआ है। तो लोन के लिए भी जो है कंपनी ने कुछ छिपाया नहीं है, सारी की सारी चीज़ें डिटेल में दी हुई हैं। अच्छी बात है क्योंकि कंपनी साफ़ है तो बहुत बढ़िया करके कंपनी ने सारी चीज़ डिक्लेयर की हुई है। कंपनी ने देखिए एक्विजिशन भी किया है, और अगर हम देखें तो जो हमारा आर ई सी है उसमें बावन परसेंट सॉरी तिरपन परसेंट के लगभग, साढ़े बावन से ऊपर है, तो लगभग साढ़े तिरपन परसेंट का एक्विजिशन इसने किया हुआ है। आधे से ज़्यादा शेयर आर ई सी के इसी कंपनी के पास हैं। साथ देखिए इसने तीन सौ मिलियन यूरो के यूरो ग्रीन बॉन्ड भी इशू किए हुए हैं, जो कि दो हज़ार अट्ठाईस तक, इक्कीस सितंबर दो हज़ार अट्ठाईस तक ये परिपक्व होंगे। तो दोस्तों कुल मिलाकर कंपनी ठीक ठाक लगती है, सही लगती है, लेकिन फिर भी देखिए इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना आपके ऊपर बात है, क्योंकि पैसा आपका है, तो अपनी एनालिसिस ज़रूर कर लें। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।